Hello guys and welcome back to my channel sirf IAS। तो यहाँ पे indian polity by M Laxmikant ji की सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज हम आपके लिए लेकर आए हैं चैप्टर नंबर 59 का part 2। चैप्टर का नाम था central vigilance commission. तो आइए शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। तो आई होप आपने लास्ट पार्ट देख लिया होगा। तो इस पार्ट में हम कुछ छोटे मोटे टॉपिक्स और बचे हैं उसे कंप्लीट कर लेते हैं। तो स्टार्टिंग करेंगे जुरिस्डिक्शन से। तो आखिरकार भाई central vigilance commission जो है वो कहाँ कहाँ तक उसका जुरिस्डिक्शन फैला है, किस किस जो है दायरे में एक्सटेंड करता है। देखिए सबसे पहला तो वो सारे ही मेंबर्स जो कि आपके ऑल इंडिया सर्विस के हैं, समझे, सारे ही मेंबर्स जो कि ऑल इंडिया सर्विस के होते हैं, जो कि आपके यूनियन, यूनियन के अफेयर्स से आपके यूनियन में सर्व करते हो, या आप कह सकते हो ग्रुप ए जो ऑफिसर्स होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के, सेंट्रल गवर्नमेंट के जो ग्रुप ए ऑफिसर्स हैं वो सारे के सारे, सारे मेम-, सारे जो मेंबर्स हैं ऑल इंडिया सर्विसेज के जो कि आपके सर्व करते हो in connection with the affairs of the union, तो ये सारे के सारे इसके जुरिस्डिक्शन में आते हैं। दूसरी बात, ये ऑफिसर्स जिनकी रैंक स्केल 5 या उससे ऊपर होती है पब्लिक सेक्टर बैंक में, वो जो है इसके अंदर आते हैं। उसके बाद ऐसे ऑफिसर्स जो कि ग्रेड डी के होते हैं या ग्रेड डी से ऊपर के होते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में, नाबार्ड में और सिडबी में, national bank for agriculture and rural development NABARD जिसको बोलते हैं, और सिडबी, और साथ में कौन सा, reserve bank of India RBI. इन तीनों में ही जो ऑफिसर्स ग्रेड डी के में आते हों या उसके ऊपर आते हों वो सब भी इसकी जुरिस्डिक्शन के अंदर आते हैं। चौथा, चीफ एग्जीक्यूटिव्स या फिर एग्जीक्यूटिव जो कि बोर्ड वगैरह के होते हैं, दूसरे ऑफिसर्स जो कि ई एट या उससे ऊपर के होते हैं शेड्यूल ए में या फिर बी में पब्लिक सेक्टर अंडर अंडरटेकिंग्स के अंदर, मतलब पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग मतलब पीएसयूज में, वो सारे के सारे इसके अंदर आते हैं। उसके बाद आपके जो चीफ एग्जीक्यूटिव या एग्जीक्यूटिव होते हैं, एग्जीक्यूटिव्स ऑन बोर्ड जो होती हैं या दूसरे ऑफिसर्स वगैरह ई सेवन के या उसके ऊपर के जो होते हैं शेड्यूल सी में और शेड्यूल डी में पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के, तो ये सब इसके अंदर आते हैं। साथ ही साथ मैनेजर या उसके ऊपर की जो भी रैंक होती है आपकी जनरल इंश्योरेंस कंपनीज में, उसके बाद आपके सीनियर डिविजनल मैनेजर्स वगैरह आते हैं या उसके ऊपर जो भी होते हैं लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज में, तो ये सारे के सारे भी आते हैं। और साथ में जो ऑफिसर्स जिनकी सैलरी, जिनकी सैलरी आठ हज़ार सात सौ रुपये, eight thousand seven hundred per month होती है और या उसके ऊपर होती है सेंट्रल गवर्नमेंट डीए पैटर्न पे, अ, या मतलब जैसा भी जिस हिसाब से भी रिवाइज होती जाए, वो 8,700 कोई फिक्स नहीं है, ये डिपेंड करता है कैसे रिवीजन होता रहता है टाइम टू टाइम। क्लियर है? या सोसाइटीज़ में, लोकल अथॉरिटीज़ में, है ना, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट own करती हो, तो वो सब भी इनकी जुरिस्डिक्शन के अंदर आता है। क्लियर है?
नेक्स्ट जो है हम यहाँ पे जो बात करेंगे वो करेंगे इनकी वर्किंग के बारे में। तो वर्किंग समझिए इनकी क्या है भाई, कैसे काम कैसे का करती है। तो इनका सारा काम जो है इनके हेडक्वार्टर से होता है और इनका हेडक्वार्टर आपको न्यू दिल्ली के अंदर देखने को मिलेगा। इनके पास काफ़ी ज़्यादा पावर्स हैं, ये अपना काम खुद करती हैं। इनके पास सारी पावर्स एक सिविल कोर्ट की हैं, ठीक है। सिविल कोर्ट की पावर, अ, जो है इंजॉय करती हैं जब भी, जब भी अपना ऐसी कोई प्रोसीडिंग्स कर रही हैं जो एक जुडिशियल कैरेक्टर की हो, तो आप ये समझ लीजिए कि ये सिविल कोर्ट की पावर इंजॉय करती हैं। इतनी बात आपको समझ में आई। अब देखिए ये कोई भी इंफॉर्मेशन या कोई भी रिपोर्ट मांग सकती हैं सेंट्रल गवर्नमेंट से या सेंट्रल गवर्नमेंट की किसी अथॉरिटी से, जैसा भी होगा ये मांग सकती हैं। क्लियर है? कब मांगेंगी भाई कि जब जो है उनको कोई अपना काम करना हो या एंटी करप्शन वर्क या कोई सुपरवाइज करना हो किसी काम को, तो ऐसे टाइम पे ये जो है ये रिपोर्ट मांग सकती हैं सेंट्रल गवर्नमेंट से या आप कह सकते हो सेंट्रल गवर्नमेंट की किसी अथॉरिटी से। क्लियर है? कोई रिपोर्ट, कोई इन्फॉर्मेशन सब कुछ ये ले सकती हैं। उसके साथ CENTRAL VIGILANCE COMMISSION, अब on receipt of the report of the inquiry undertaking by any agency on the reference made by it advises the central government or its authority as to the further course of action. मतलब ये सीवीसी जब इनको रिपोर्ट वगैरह मिल गई, ठीक है, इंक्वायरी वगैरह को लेके जो भी, अ, कोई भी एजेंसी मान लीजिए कर रही है, आपकी उ-, इन्होंने किसी को रेफरेंस दिया था, अब उस एजेंसी ने कुछ भी करा, अ, उस हिसाब से काम किया और इनको रिपोर्ट प्रोवाइड कर दी, ठीक है। अब इनके पास रिपोर्ट है तो उस रिपोर्ट के मद्देनज़र रखते हुए ये सेंट्रल गवर्नमेंट की, सेंट्रल गवर्नमेंट को या सेंट्रल गवर्नमेंट की किसी भी अथॉरिटी को देखिए, है ना, बता सकती हैं कि आगे आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। और सेंट्रल गवर्नमेंट या उनकी कोई भी अथॉरिटी यहाँ पे एडवाइस वगैरह लेंगी ज़रूर, सीवीसी की एडवाइस लेंगी और एक अप्रोप्रिएट एक्शन उसी हिसाब से लेंगी जो भी इनको, अ, एडवाइस दी गई है सीवीसी के द्वारा। हालाँकि देखिए जहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट या कोई भी दूसरी अथॉरिटी अग्री नहीं करे, मान लीजिए जो भी एडवाइस दी सीवीसी ने कि भैया देखो ऐसे काम करो आप, और ऐसा हो जाए कि सेंट्रल गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट को एडवाइस दी हो या किसी अथॉरिटी को एडवाइस दी हो या किसी भी केस में ऐसा हो जाए कि इनमें से आपस में कुछ तालमेल ना बैठे और ये दो हैं सेंट्रल गवर्नमेंट हो या अथॉरिटी हो अग्री ना करे इनकी बात पे, ठीक है, सीवीसी के एडवाइस पे, तो यहाँ क्या होगा, ठीक है, तो यहाँ पे ये कम्युनिकेट करेगी रीजंस, है ना, कि लिखित में ये सीवीसी को रीज़न देगी कि क्यों हमने आपकी एडवाइस को नहीं माना। क्लियर है। उसके साथ सीवीसी जो है वो हर साल एनुअली रिपोर्ट जो है अपनी परफॉर्मेंस को लेकर रिपोर्ट जो है वो प्रेजेंट करती है प्रेसिडेंट के सामने, और उस रिपोर्ट को प्रेसिडेंट जो है वो हर हाउस मतलब लोकसभा और राज्यसभा के सामने जो है वो पेश करते हैं, मतलब पेश नहीं करते हैं, जो है प्रेजेंट करते हैं, ठीक है, प्लेस करते हैं। क्लियर हो गया? आगे बढ़े।
फिर देखिए बात आती है कि भाई vigilance units in the ministries, तो क्या जो डिपार्टमेंट्स होते हैं, मिनिस्ट्रीज होती हैं, उनके अंदर क्या विजिलेंस यूनिट्स होती हैं? तो जी हाँ भाई साहब होती हैं। जो आपके मिनिस्ट्रीज होते हैं या आपके डिपार्टमेंट्स होते हैं यूनियन गवर्नमेंट के अंदर, इसके अंदर एक चीफ विजिलेंस ऑफिसर होते हैं। क्या होते हैं? Chief vigilance officer. ये कौन होते हैं? ये होते हैं हेड। और हेड किसके होते हैं? ये उस पर्टिकुलर जो मिनिस्ट्री है या डिपार्टमेंट है उसकी जो विजिलेंस डिवीजन होती है ना बच्चों, विजिलेंस डिवीजन के होते हैं ये हेड। नाम क्या है भाई इनको, क्या बोलते हैं? Chief vigilance officer. काम क्या होता है? काम ये होता है कि जो भाई भाई असिस्ट करते हैं, एडवाइस करते हैं सेक्रेटरी को या फिर हेड को, हेड ऑफ ऑफिस में जो ही मैटर होता है विजिलेंस से रिलेटेड, रिलेटेड, तो ये सारा मैटर जो है वो इधर से उधर बताते हैं। तो एक तरीके से कह दीजिए कि लिंक बन गई है। लिंक किसके किसके बीच में है? अपने ऑर्गेनाइजेशन के, जिस मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट के विजिलेंस यूनिट के अंदर ये है, तो अपने ऑर्गेनाइजेशन से ये किसका लिंक बनते हैं? एक तरफ तो बनते हैं CENTRAL VIGILANCE COMMISSION का लिंक, ठीक है, सीवीसी का लिंक की वहाँ बात बता रहे हैं ये, और दूसरा बनते हैं सीबीआई का, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन का भी लिंक बनते हैं। समझ गए? अब क्या फंक्शंस हैं इनके, क्या परफॉर्म करते हैं फंक्शंस, वो समझिएगा। तो पहला तो ये भाई देखो, जो भी इंटेलिजेंस का डेटा है पूरा कलेक्ट करते हैं कि देखो भाई उनके डिपार्टमेंट में अगर कोई एम्प्लॉय या कुछ भी अगर ऐसा कुछ हो रहा है, कुछ करप्ट प्रैक्टिसेस हो रही हैं, कोई भ्रष्टाचार फैला है, तो पूरा इंटेलिजेंस ये कलेक्ट करते हैं। दूसरे नंबर पे ये वेरीफाई करते हैं कि जो भी उनको बातें पता चली हैं, जो भी एलिगेशन उनको रिपोर्ट हुए हैं, क्या वो सही है नहीं है, तो इस पर इन्वेस्टिगेशन बैठाते हैं। तीसरा ये कि जो इन्वेस्टिगेशन की रिपोर्ट है, है ना, अ, वो जो है वो इन्वेस्टिगेशन की रिपोर्ट, अ, आगे फर्दर कंसिडरेशन के लिए डिसिप्लिनरी जो भी, अ, अथॉरिटी प्रॉपर कंसर्न होगी, कंसर्न, अ, डिसिप्लिनरी अथॉरिटी के पास जो है ये उसको प्रोसेस करते हैं, उसको देते हैं। और चौथे नंबर पे कोई मान लीजिए ऐसा मैटर उनके सामने आ जाए जिसमें CENTRAL VIGILANCE COMMISSION की एडवाइस की ज़रूरत हो, तो ये उस मैटर को CENTRAL VIGILANCE COMMISSION को देते हैं और उनकी एडवाइस वहाँ से लेते हैं। तो ये सब हैं कुछ इनके काम। आगे बढ़ते हैं, <clears throat> जानते हैं विसल ब्लोअर्स प्रोटेक्शन एक्ट 2014 के बारे में। तो यहाँ थोड़ा सा समझिएगा क्या है क्या नहीं। कुछ विसल ब्लोअर प्रोटेक्शन एक्ट जो है इसके कुछ फीचर्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो पहला तो ये कि भाई ये एक्ट क्या है, एक मैकेनिज्म बनाता है, और ये मैकेनिज्म क्या होगा जिससे जो विसल ब्लोअर्स हैं उनकी आइडेंटिटी अच्छा, विसल ब्लोअर्स क्या होते हैं पहले ये समझ लीजिए। विसल ब्लोअर्स एक टर्म दिया गया है उन लोगों को जो इस करप्शन को एक्सपोज करते हैं। सपोज आप हैं और आपने कहा कि भाई ऐसा ऐसा हो रहा है हमारे डिपार्टमेंट में, ऐसी करप्ट प्रैक्टिसेस चल रही हैं। अब अगर पता चल गया <clears throat> कि आपने बताई है तो आपके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा, आपकी नौकरी भी जा सकती है, आपको मारा भी जा सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, किसी भी हद तक जा सकता है। तो इसलिए भाई ये टर्म देते हैं क्या कि मतलब जो आदमी थोड़ा भंडा फोड़ता है कि बताता है कि हाँ भाई करप्ट प्रैक्टिसेस चल रही हैं यहाँ यहाँ, एक्सपोज करता है लोगों को, तो उसे बोलते हैं विसल ब्लोअर। तो इतना समझ में आ गया। तो इसलिए ऐसे लोगों को थोड़ा खतरा होता है, इसलिए इनकी आइडेंटिटी को यहाँ पे प्रोटेक्ट करा जाए, ठीक है, उनकी आइडेंटिटी ना बताई जाए। ऐसे लोग जो करप्शन को, सरकार की जो काम में जो भी करप्शन हो रहा है उसको एक्सपोज करें, या जो भी पब्लिक की जो फंक्शनरीज हैं उनको काम करने में अगर कोई ऐसा रोड़ा लग रहा है, कोई दिक्कत है, तो अगर कोई ऐसा करप्शन है, अगर इस बात को किसी इंसान ने बताया सीवीसी को या यहाँ एक विजिलेंस डिपार्टमेंट को बताया, तो अब इनको डरने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि इनकी आइडेंटिटी जो है वो छुपा के रखी जाएगी। क्लियर है? दूसरा ये एक्ट क्या लेकर आया, इसने कहा कि यहाँ पे एक ऐसे सिस्टम बनाएंगे जिससे लोगों को इनकरेज करें कि वो इन्फॉर्मेशन, जो भी भ्रष्टाचार को लेकर जो भी इंफॉर्मेशन है, जो भी करप्शन को लेकर इंफॉर्मेशन है, उसे यहाँ पे जो है वो एक्सपोज करें, बताएं, अपने आप से बताएं कि हमारे यहाँ ऐसा होता है। हम्म, या कोई मान लीजिए कोई, कोई पब्लिक सर्वेंट है और पब्लिक सर्वेंट अपनी पावर का जो है वो, या कोई मिनिस्ट्री है, कुछ भी अपनी पावर का मिसयूज़ कर रही है हाँ, और लोगों को परेशान कर रही है, कोई भी दिक्कत दे रही है, तो ऐसी बातों को यहाँ पे लोग जो है वो बताएं। तो भाई ऐसा ये एक्ट कहता है, ऐसा सिस्टम बनाया जाए। उसके बाद ये एक्ट, एक्ट के हिसाब से एक इंसान जो है वो पब्लिक, एक पब्लिक इंटरेस्ट डिस्क्लोजर कर सकता है करप्शन को लेके एक कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के सामने। और जैसे मान लीजिए central vigilance commission है, ठीक है, इसके सामने एक बंदा आए और वो जो है, जो भी मान लीजिए कोई पर्टिकुलर अथॉरिटी है उसके खिलाफ मान लीजिए वहाँ कोई करप्शन हो रहा है, तो उसकी इंफॉर्मेशन का डिस्क्लोजर ये कर सकता है सीवीसी के सामने। और जो गवर्नमेंट है, the government by notification can appoint any other body also for receiving such complaint about corruption. तो अभी तो सीवीसी है, अब सर, <clears throat> सरकार के हाथ में ये चीज़ है कि सरकार ऐसा भी कर सकती है, ऐसी कोई दूसरी बॉडी भी बना सकती है और वो पर्सन फिर उस बॉडी के पास जाएगा, जो है जो भी डिस्क्लोज करनी है उसको इन्फॉर्मेशन करप्शन से रिलेटेड वो करेगा। चौथे नंबर पे ये एक्ट कहता है कि भाई कम से कम दो साल की तो पनिशमेंट होगी, मतलब दो साल की जेल हो जाएगी या तीस हजार रुपए तक का आपको फाइन लगेगा अगर आप फालतू का कुछ गलत सलत कंप्लेन दे देते हो कि वहाँ हो रहा है करप्शन भैया, ये है वो है वो है वो है, और ऐसा कुछ हो ही नहीं रहा है। तो उसके बाद एक्ट कहता है कि हर एक डिस्क्लोजर जो है वो अच्छे, एक अच्छे फेथ से, मतलब एक गुड फेथ के लिए करा जाना चाहिए। और लड़-, जो बंदा जो डिस्क्लोजर कर रहा है ये एक पर्सनल डिक्लेरेशन करेगा और ये कहेगा उसमें कि भैया ये देखिए ये मानता है कि जो उसने इन्फॉर्मेशन दी है या जो भी एलिगेशन उसने करे हैं ये एकदम सही है। ये समझिएगा, मतलब ये नहीं कि कोई गलत भाव रख के वो बताए किसी को कुछ भी इन्फॉर्मेशन, ऐसा नहीं है। पहली चीज़ तो वो यहाँ पे ये एक डिक्लेरेशन करेगा कि भैया देखो जो भी मैंने इन्फॉर्मेशन दी है वो एकदम सही है और मैं किसी का गलत वलत नहीं चाहता, मैं एक अच्छाई के लिए ये इन्फॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ, ठीक है। और उसके बाद ये एक्ट ये भी कहता है कि डिस्क्लोजर जो है वो राइटिंग में होंगे या ईमेल के मैसेज के थ्रू होंगे, मतलब आप ईमेल मैसेज कर दीजिए या आप लिखित में दे दीजिए। और जो भी प्रोसीजर दिया गया है पूरे तरीके से जो भी प्रोसीजर प्रिस्क्राइब करा गया है या इसमें, अ, पूरा, अ, पर्टिकुलर्स वगैरह है और इसके साथ साथ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जो भी हैं, दूसरा मटेरियल जो भी है, आप वो सब कुछ अटैच करके देंगे। या तो लिखित में आप देंगे कि भाई ऐसा ऐसा हो रहा है हमारे डिपार्टमेंट में, जो भी, अ, करप्शन जहाँ पे भी आप देख रहे हैं जो भी है, या तो फिर आप जो है वो ईमेल मैसेज के थ्रू देंगे और इसके, इसके लिए आप प्रूफ वगैरह भी देंगे, ऐसे नहीं आपने कुछ भी मुंह से हिला दिया। उसके बाद सातवें नंबर पे एक्ट कहता है कि कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा अगर मान लीजिए कोई डिस्क्लोजर हुआ है और कोई इन्फॉर्मेशन को जो है, अ, जो है डिस्क्लोज किया गया है और ये इंडिकेट नहीं करती, अ, अ, if it does not indicate the identity of the com-, uh, complainant और पब्लिक सर्वेंट और if the identity of the, uh, complainant और public servant is found to be incorrect. देखिए अगर मान लीजिए ऐसा हो जाए कि कोई बंदा जो है वो ऐसा कुछ बताए करप्शन के लिए, हाँ हमारे डिपार्टमेंट में ऐसा ऐसा करप्शन हो रहा है और कुछ लोग कर रहे हैं, कुछ पब्लिक सर्वेंट्स कर रहे हैं, ऐसा ऐसा, अब बताए नहीं कि आखिरकार किस पब्लिक सर्वेंट ने किया, उसकी आइडेंटिटी ना बताए, या जो भी आइडेंटिटी बताए वो आइडेंटिटी गलत निकले, तो कोई भी कदम नहीं उठाया जाएगा, कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा ऐसे किसी डिस्क्लोजर के खिलाफ। और आखिरी में एक्ट कहता है कि ये एप्लीकेबल नहीं होगा स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप पे, ठीक है, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप पे ये एक्ट एप्लीकेबल नहीं होगा। तो वही इसी के साथ हमारा ये पूरा लेसन कंप्लीट होता है। If you like the video please like the video, share it with your friends, subscribe your channel sirf IAS, and if you want to join me in my membership please join, press the join button and enjoy the various perks. Along with this, if you want to follow me on any other social media platform, just follow the link given in the description box, and, uh, you can watch these videos on Facebook also. It is by the name of Sirf IAS. Just watch these videos there, and please share your views in the comment box. Have a wonderful day ahead. Take care.